नमस्कार हेलो आदाब एंड वेलकम तो इन वीडियो गीम्स यूट्यूब चैनल और पहले एसीज का डे फोर लेकर आये हैं हम लोग सैसन वन सुरू होने वाला है मैच हमारा अगर देखें तो काफी वन साइड़े हो गया है यहां पर पहले ही इंग्लेंड के सामने बहुत ब अगर खेलेगी दो दिन तो कंफर्म है कि मैच जी जाएगी पर सबसे मुश्किल बाद है दो दिन बैटिंग करना अगर रियल मैच की बात करें रैकॉर्डिंग के वक्त तीसो पैंसट पे आट खो दिया इंग्लेंड ने बहुत ही छोटी 80-90 रनों की लीड है अभी और ती अगर अगर श्रीड ने बात मैंने पहले ही ती कि हमारी गेम में चेंज हो गया है जो ऑस्ट्रेलिया की हालत है वह इंग्लेंड की है वह और फिर एक और विकट लिया था तो एक्जेक्ट 419 रन्स चाहिए है यहां पर हमारा बॉलिंग का ही गेम प्ले बाकी है कि मैं 40 वर का ओटो प्ले करता हूं लेकिन यहां पर मैं पहले 10 वर कोड़ा फिर देखूंगा किस तरह कर अप्ड़ चल रहा है वनना में बॉलिंग करोगा और प्ले करेंगए इसकिप करेंगे टैन ऊवर्स और दो विकेट वाइए तो अच्छी बखिए बैटिंग नहीं क मौचे लेकिन हालात बहुत ही खराब है स्किप करना पड़ रहा है मुझे यहां पर कॉइन देगे और यहां पर मैं गीनवाजी अपने हाथों में लूँगा मोईन अली खेल रहे हैं क्रिस वाक्स खेल रहे हैं नाथन लियॉंस से ही गीनवाजी करूंगा मैं फिल्डिंग हम हमारी गीम में साथ दिन साथ ओवर होते हैं एक दिन में उससाफ से सौ ओवर में 334 रन रेट कोई बहुत बढ़ा नहीं है 334 मतलब साड़े तीन से भी कम का रन रेट है और आपके पास प्रॉब्लम यह यह कि विकेट नहीं है 74 परसंट कॉन्पिडेंस के साथ यहां गेन ब पार्ट टाइम नहीं है दूसी तरब से पार्ट टाइम लगँ और मैंने स्पीनर के सामने आज तक कभी स्पीनर से ज्यादा की इन बाजी नहीं है तो मैं देखना चाहता हूं इस तरह से इस गेम में किस तरह से परफॉमेंस देते हैं बहुत ही बढ़ीए सभी कोई हैं इस defensive ऐसे खेल लांड मुझे बहुत पसंद आए in granos का जिस तरह से खेल रही है इस तरह क अदोगे मुझे अभी तक बहुत पसंद आया है बिल कुल सही खेल रहे है इसी तरह का किरिकट कई खेलने के जरूबत है इस वक पहली बार यहां पर थर्टी याट के बाहर गई है कि और सिंगल के साथ यहां मैडन ओवर जा रहा था फाल फिलार के रुख गया है यहां पर रैंशो नहीं मिशल मार्स को मैं दे रहा हूं कि इनवाजी 333 रन 99 ओवर्स का खेल बागी है यहां पर बहुत बढ़े अलीव करते हुए अननैसेसरी तो डिस्क लेने की कोई जरुवती नहीं है अब आराम से बैटिंग करें आपके पास भरपूर मौका है बहुत सही बहुत सही बहुत सही बालर अगर आपको बाहर खिला रहा है तो मत खेलेगी बंदर आ दीजिए आपके स्टम पर हो तो ही टच करिए दे इस तरह का फॉर्म चल रहा है ना गेम मेरे खिया से आउट होंगे पिछली बार भी वहा था पिछले मैच में भी ऐसे दू अपीन हुए थी फच गए हैं इसमत साहत देते हुए इनका किसमत साहत देते हुए और मेरे खिया से क्रिस वॉक्स को फाइदा उठाना चाहें जि आ उंदे डान डाली हैं और मैसे तीन के तो लिव की तीर यहां पर कैप में गई हैं सिंगन मिलेगा श्ट्राइक रोटेट मोई नली आया मैँ रियल मैच में अभी थोड़ी देर पहले ही आउट में रियल मैच में पर यहां पर इनके बड़ी जमेदारी तो नहीं कत्रीस म मुझे लग गया था कि यह हालाद तो अस्ट्रिया के नहीं होने वाले जिस तरह से इस गीम में चल रहा है इस्ट्वर्ट प्राउड जिम्मिदारी ज्यादा है इनके उपर और शम्ता इनकी इतनी नहीं है कि यहां पर खेल पाया रहे यह कीम को गड़बड होगी गीम में कि अरे कंट्रोल सारे कायव हो गया है मुझे लगता रेकॉर्ड फिर से करना पड़ेगा यहां पॉस्ट करना हूं यह फिर से करूंगा अचीब साइक बग आ रहा है इस पिनर के साथ पता नहीं फिर से आएगा कि नहीं मैं दो बार वीडियो रोग चुका हूं यह फिर से में को रेकॉर्ड करनी पड़ रही है दिन की सुर्वात में देखना होगा बॉलर के सारे ओप्शन हड़ जाना है यह एक डालने के बाद उमीद करते हैं वो बग फिर से ना है जी नहीं या भड़ी गया चलिए अच्छी बाद है मैच की तरफ चलें अगर तो इस्ट्रण ब्राउड और क्रिस वॉक्स केल रहे हैं मोही नली का विकेट लिए बोल्ड हुए थे इंसाइड एज में अब प्रॉब्लम ही हो गई है क कि इन दोनों के पास इतनी चमता नहीं है ओन पेपर दिखा जाए तो मुझे नहीं लगता है यह तो साड़े 300 रन 330 कर सकते हैं बस अब देखना यह है कि मैच को कितना पीछे ले जा सकते हैं क्या यह मैच मांच वे दिन जाएगा यह देखना बहुत जरुरी होगा खास करके बैट्समेन किस तरह से अटिट्यूड करते हैं वो है सब कुछ बढ़ियां शॉर्ट गेंचारण के लिए तरफ जा रही है लेकिन डीप अच्छे फिल्डिंग सिंगल मिलेगा यहां पर नाथन लैयॉन के इपाजी करते हैं कल के दिन दो चटके दे दिया था यह जिए पर लग पर लग जया था कि वहिए ग्लेंड आज का मैच तो बचाना मुस्किल होने वाला यह मैच पैला टेस्ट मयच को सबहुत हुत हिंगा मार्स को ही देंगे हम लोग की इंबाजी हमने डिसाइट किया है कि मीडियम पेसर और स्पिनर के साथ हम लोग जाएंगे इस मैच में 87 परसंट कॉंफिडेंस बहुत होता है इतना असान नहीं होता है आप 63 से सुरू करते है 63 से बढ़ा के टेस्ट मैच में 87 लाना 89 लाना असा लिए फिर्ट से बढ़ियत दोनों का कैसे विल्डिंग लगाई है उस हिसाब से गैप में जाती हुई कि रुकने वाला कोई नहीं यहाँ पर बढ़ियां भाउंड ही लगा है किस्वांस में सिच्वेशन के हिसाब से बहुत बढ़ियां खेल रहे हैं क्रिस्वांस अगर आ यहां पर अपील हुई है फिर से एक बार क्रिस वॉक्स ने अभी अभी एक सांधार चौका लगाया था उसके बाद मिचल मार्स ने बढ़िया वाफसी किये बल्ले पर अपील किये और एज लग चुका है इस बार पिछली बार भी अपील हुई थी लेकिन उस बार किनारा पकड में नहीं आया था होट स्वाट में लेकिन इस बार यहां पर आउट हुए हैं और पवेलियन जाना पड़ेगा चौथे दिन के सुरुवाद इंग्लेंड के लिए बहुत ही खराब रही है हमारे गीम में मैंने पहले कहा कि उल्टा हो रहा है गीम 26 में आट कोशिश तो बहुत कीन होने लेकिन इनफ नहीं थी जेम्स एंडर्सन 25 बनाये थे पिछली इनिंग में पर जरूरत है अब इसी 25 को दोराने की इस बाइस बनाये थे पहली इनिंग में अगर वैसा परफॉमेंस देते हैं तो 96% confidence है मैं गुगली डालूंगा या दूसरा डालूंगा जो आप्शन होगा दूसरा डालेंगे हम लोग 100% होने वाला इंतिचार हो रहा है बेस सब्री से की नाथन लिओन अपने special gain करें शुट ब्राउन अभी तक कोई खाता नहीं ख सब्सक्राइब कर रहे हैं यहां पर बढ़ियां शौट खाते की सुरुहाद हुई है यहां पर सिंगल के साथ 326 रन यहां पर पीछे special gain आगया है इसके बाद मैं टालूंगा James Anderson पहली gain खेल चुक है चले दूसरी gain खेल रहे हैं बढ़ियां शौट कोई रन नहीं special gain यहां पर आएगी और दूसरा डालेंगे हम लोग काफी अच्छी line land पकड़ेंगे हम लोग स्टम पर अंदर रखेंगे हम चाहेंगे की batsman को खेलना पड़ेंगे ऐसा ना हो कि फिर खेले और फिर बड़ा शौट खेलने की कोशिश थी पहरों पर जाके लगी है लेकिन सर special की नम डालते हैं तो उमीद ऐसा होता है कि यार बंदा आउट हो जाएगा लेकिन हुआ नहीं इस बार तो काफी हद तक सरवाई किया है यहां पर चौका भी लगता हूँ और के एंड में पिछले और में भी चौका लगा था यहां पर भी चौका लगा है तो मैंने पहले ह चीज होती है सरवाई करना यह चीज हमारे साथ भी प्रॉब्लम होता है यह प्रॉब्लम हमारे साथ भी है हम लोग भी सरवाई नहीं कर पाता है जब जरूरत होती ही टीम को और यहां पर हमारे अपोनेंट के साथ भी यहीं हो रहा है 95% confidence इनकी भी special के नाने वाले थोड़ी है कि छे गिनों में दो रंद कर चुके इस्टवर्ट ब्रॉट इस पेशल गेंड के लिए एक और गेंड आएगी चलिए कोई बात नहीं देखते हैं किसकी बदकिसमती है जो खेलेगा क्योंकि रिस्क बहुत है उस गेंड पर उस गेंड पे रिस्क बहुत है लेकि चौके ने यहाँ पर सब कुछ बिगार दिया है बढ़ियां विल्डिंग की कोशिश जरूर किये लिए कि चौका नहीं रोपाएं बढ़ियां गैप ढूंडा है यहाँ पर जैम्स हंडर्सन ने इस्टवर्ट और जैम्स हंडर्सन की चोडिंग की इंवाजी में कमाल करती आज बै इस बार एक गेन ही पीछे रह गए दे लेकिन इस बार काफी पीछे चले गए हैं और फिर से इनको डालनी पड़ेंगी तीन-चार के दे अच्छी तब जाकर यह पहुंचे के 100 पर एक और शॉट डीप में सिंगल मिलेगा यहाँ पे 312 रन पीछे हैं यह बड़ी हार होगी हार्ड मोड में अगर यहाँ पे हारती है इंगलेंड की टीम तो यह बहुत बड़ी हार है 300-200 रन की हार बड़ी हार होती है अच्छी तो सबस्का क्रेडिट जाता है पहले दिन जो हमने बैटिंग किने टेस्ट मैच में हम बहुत दिनों के बाद टेस्ट मैच करे देते हैं मुझे खुद को आईडिया नहीं ता किस तरह से खेलना है किस एटिट्टीट के साथ खेलना है अग्रेसिव खेलना है यार फिर से मुझे रैकॉर्डिंग से रोकरने पुड़ेगी अ मैं आपको बता नहीं सकता कितनी प्रॉब्लम आरी इस आज के दिन के लाइच इस रैकॉर्डिंग को करने में एक बार फिर से गीम क्रेश हुआ था और इस पार तो प्लेयर ही गाएब होगे थे सारे सिप ब यह लगबग तीसरी पार चौथी नहीं पांचवी पार लाइफ्ट्रीम रोपने पड़ी यहां पर भी कुछ हुआ है मुझे लग रहा है इसकिप का उप्शन नहीं आ रहा है तीन के दो में एक रहन यहां पर नाथन लियौन की के इनवाज जी जेमस संटरस ने दू चौपके लगा चुके हैं यहां पर बढ़ियाः फिल्डिंग ने रोपाय चौपका फिल्डिंग सैटप ला जवाब है आप इस फिल्डिंग सैटपको हाई रेटिंग दे सकते हैं लॉंग और लॉंग भई हाफ पर है उसके अलावा लैकसाइड में भी दो प्ले अब पर रखे हैं एक्जेक्ट आप नहीं है लेकिन लगबग हाफ कह सकते हैं तो काफी अच्छे फिल्डिंग है सिंगल भी रोके जा रहे है चौके भी रोके जा रहे है थोड़ा सा गैप है पर वो रहता है हर जगह कोई भी फिल्डिंग सेटप लगाओ एकाथ गैप तो रह जाता है उसको भी कवर कर सकते हैं लेकिन में उसको कवर करने जाएंगे तो प्रॉब्लम यह होगा कि सिंगल डबल के चांस बढ़ जाएंगे 97% confidence के साथ सुरुवात की है इस बार पिछली चाहिए तो हुक शॉट के लिए गए हैं प्लेयर के हाथों में गई यह स्पेशिल गैन आने वाली है और जेम्स एंडर्सन के हिस्से में आई है रिवर्सिंग होगी यह गैन विकेट के हिसाब से बहुत इंपोर्टन गेम है विकेट लेनी होगा तो इससे बहतर मौका नही दिखाया है और मुझे लग रहा है यह मैच अब चौथे दिन में ही पूरा होगा अब इनाथन लियोन कभी कुछ जाला बड़ा कमाल नहीं दिखा पाएं लेकिन वह भी वापसी करेंगे एक तरफ से अटैक कर रहे हैं रन रोक रहे हैं दबाओ बना रहे हैं अगर आप दे को अप्शन है आप ले सकते हैं लिखना होगा नचर है मेरी क्या घरते हैं लिया है DRS छली चैक करते हैं अल्ट्र अइच हुआ है कि आउट हो नौट आउट दिया और फिर नौट निकलाओ इसा तो बहुत कंबार होता है तो बाल यहां पर अभी को इनका पता नहीं कौन है बॉलर लेकिन यहां पर गोल्डन डग लेकिन जीत गया यहां पर 306 रनों से अरे यह तो में पता ही नहीं है ध्यान ही नही अरे मैच तो पूरा हो गया पूरा डेफोर भी नहीं चला है और तीन सो जे रनों के बड़े अंतर से यहां पर जीता है यह मैच बड़ी विक्टरी यहां पर आस्ट्रेलिया के लिए टिम पेंड ने बनाया है 142 रन पहली इनिंग में बनाया थे इसके लिए मैंनो तो मैच बने है और यह है आज का इसको यह पूरा स्कोर का पूरी इनिंग का एक है समरी आपके सामने टिम पेंड रहे हाई इस स्कोरर जेम्स एंडरसन ने चेबर दसकी इनवाजी की लेकिन तब तक रन बहुत बन गया थे स्कोर काट पे इंगलेंड की टीम आई जॉनी बैस्टों ने फाइट दी हजल वोट के पांच होगाट यहां पर एक्जेक्ट दो सो रन पे रोका था फॉलो ऑन नहीं दिया था बैटिंग में उतरी थी ऑस्ट्रेलिया टीम और मेरे कहां से फॉलो ऑन दे दी तो इह की निंग से चीप दी क्योंकि 156 पे आल आउट वी है दूसरी इ पर लगो η बीडियो आपको पसंद आई हो भी और वी ऐसे विडियो दानने वाले असी इसका पूरा great अफॉर्स्रेक्ट आई होगा हमारी आप में त्हस्या जाथा ने होता है पर वक्त होगया लोगों से विदा लेने का और चल्द ही मुलागाद होगी आप लोगगों साथ नेक्स्ट वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए खुश रहिए मुस्करा दे रहिए अपना सपोर्ट गार हमारे वीडियो और चैनल को देते रहिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम तब तक टेलिए बाई बाई